मेश, आर्थिक और व्यावसाइक रूप से आज का दिन लाब दायक होने की संबंद में गणेशी बताते हैं आर्थिक लाब मिलेगा, लंबी समय का वित्तिय आयोजन भी कर सकेंगे, शरीर और मन से स्वस्थ रहेंगे व्रिशब, विचारों की विशालता और वाणी का जादू आज अनुप्रभाविक और मंत्र मुग्द करेगा लोगों के साथ सोहार्दपूर्ण संबंद रहेगा, बर्दिक चर्चा या बाद विवाद में सफलता मिलेगी वाचन एवं लेखन में अभिरुची बढ़ेगी, विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय है मिथुन, गणेशी कहते हैं कि महत्वपूर्ण नेवर लेने में आप लुविखा अनुपहब करेंगे माता और इस्तरियों के मामले में अधिक सम्वेदन शील बनेंगे मित्रों तथा स्वजनों के साथ की मुलाकात से आप खुश्छाल रहेंगे लगुई आत्रा का योग है, भाई बंधों से मेल जोल बना रहेगा प्रियव्यक्ति के सानेध्य से मन रोमान चित बनेगा सिंग, दूर बसने वाले इसनेही जन तथा में पिसाथ की संदेश व्यवहार से आप को लाब होगा परिवार में सुक्षानती बनी रहेगी, उत्तम भोजन की प्राक्ति होगी आपकी वाकपटुता से किसी के मन को जीत सकते हैं, निधारित काम में सफलता मिलेगी कन्या, वैच्वारिक सम्रिद्धी और वाणी की मुखनता से आप को लाब होगा और आप सोहार्द पूर्ण संबंद विक्सित करके अपना काम निकाल सकेंगे व्यवसाई की दृष्टी से आज का दिन लाब दायक साबित होगा आपका स्वास्य बना रहेगा और मन भी स्वस्थ रहेगा तुला, आपकी वाणी और व्यवहार को सहियम में रखना पड़ेगा अन्य व्यक्तियों या कुटुम्भी जनों के साथ उग्र बोलचाली होनी की संभाव ना है पर उपकार का बदला उपकार से मिल चकता है आई की अपेक्षा खर्च की मात्रा बढ़ेगी तबीयत का ध्यानत से वी गणेश्ची की सला है व्रेश्चिक गणेश्ची की क्रपा से आप ग्रहस्त जीवन में सुख और संतोश की अनुभूती करेंगे पत्नी तथा पुत्र की तरफ से शुब समाचार मिलेगा मांगलेक कारे होंगे विवा के लिए संयोग बनेगे नौकरी धन्दे में अच्छे अफसर खड़े होने से आय मिव्रिदी होगी धनू गणेशी बताते हैं कि आर्थिक और व्यापारिक आयूजन करने के लिए शुब दिन है कारे सफलता पूर्वक संपन होगा परूपकार की भावना आज बलवतर रहेगी आमोद प्रमोद के साथ आपका दिन व्यती होगा नौकरी व्यवसाई में पदूनती और मान सम्मान प्राप्थ होगा गणेशी कहते हैं कि आपका आज का दिन मिश्रफल दायक साबित होगा बौधिक कारियों और व्यवसाई में नई विचार धारा अमर में लाएंगे कुम्भ नकारात्मक विचारों से मन में हताशा पैदा होगी इस समय मानसिक उद्वेग और क्रोध की भावना का अनुभव करेंगे खर्च बढ़ेगा वाणी पर सयम न रहने के कारण खरिबार में मन मुताब और जगड़े होने की संभावना है प्यापारियों को भागीदारी के लिए उत्तम समय है पती-पत्नी के बीच दामपत्य जीवन में निकटता का अनुभव होगा मित्रों स्वजनों के साथ मिलन मुलाकात होगा